Welcome to SK Study Point Siliguri. आप देख रहे हैं MODEL ACTIVITY TASK CLASS 9 HISTORY SEPTEMBER 2021 को। जी हाँ, MODEL ACTIVITY TASK CLASS 9 HISTORY part 6 को। चूँकि बांग्ला शिक्षा वेबसाइट पर हिंदी में क्वेश्चन पेपर अवेलेबल नहीं है, इसलिए इंग्लिश और बांग्ला वर्सन के क्वेश्चन पेपर की मदद से हिंदी में रूपांतरित करके आपके पास सॉल्यूशन SK Study Point लेके आया है। SK Study Point Siliguri के इस MODEL ACTIVITY TASK में आप देखने जा रहे हैं HISTORY CLASS 9 MODEL ACTIVITY TASK part 6 को। अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए बिन समय गंवाए शुरू करते हैं MODEL ACTIVITY TASK HISTORY CLASS 9 part 6 को। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 को शुरू करते हैं। कलम 1 को कलम बी से मिलाना है, मतलब स्तंभ ए को स्तंभ बी से मिलाना है। तो वर्साय की संधि 1.1 1919, 1.2 महामंदी 1929, 14 पॉइंट्स 1918, स्पेनिश गृह युद्ध 1936। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 को देखिए। इसमें बताना है सही गलत, ठीक है, तो सही गलत आपको बताना है। तो रूस की संसद को डुमास के नाम से भी जाना जाता है, तो सही है। वीमर गणराज्य 1919 से 1933 तक जर्मनी की सरकार थी, सही है। 2.3 को देखिएगा, लेनिन द्वारा 14 पॉइंट के सिद्धांत की घोषणा की गई, गलत है। संयुक्त राष्ट्र संघ का विकास द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में हुआ, यह भी गलत है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 समझ में आ गया होगा। आप अपनी स्क्रीन पर थंबनेल देख पा रहे होंगे। SK Study Point Siliguri के SEPTEMBER 2021 के जितने भी वीडियोस होने वाले हैं या हैं, पब्लिश हो भी चुके हैं बहुत सारे, तो उनके थंबनेल्स आप देख पा रहे होंगे। इन्हीं थंबनेल्स की मदद से आप बाकी वीडियोस को देख लीजिए। अगर आप चाहें तो प्लेलिस्ट की मदद से भी स्टडी कर सकते हैं, या फिर वीडियो को अंत तक देखिएगा, एंड स्क्रीन में वीडियो का लिंक रहता है, उसको भी क्लिक करके आप देख सकते हैं, या फिर आई बटन में वीडियोस के लिंक आते हैं, उसको भी क्लिक करके आप सारे वीडियोस को देखते रह सकते हैं। फिर भी ना मिले, कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिएगा तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3।
3.1 को देखते हैं। एम्स डिस्पैच या एम्स टेलीग्राम क्या था? 13 जुलाई 1870 ईस्वी में प्रशिया के राजा विलियम प्रथम एम्स नामक स्थान से जर्मनी के प्रधानमंत्री बिस्मार्क को टेलीग्राम के द्वारा सूचित किया था। इस टेलीग्राम में फ्रांस के नेपोलियन तृतीय के दूत वेनेदित के साथ राजा विलियम प्रथम के अलग आलोचना का संक्षिप्त विवरण था। इसे ही इतिहास में एम्स टेलीग्राम कहा जाता है। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स को आपको जान लेना ज़रूरी है कि एग्जैक्टली हुआ क्या था एम्स डिस्पैच में या एम्स टेलीग्राम में। अगर आप चाहें तो इन पॉइंट्स को भी इकट्ठा करके आप इसमें लिख सकते हैं, फिर भी जानकारी के लिए आपको जानना ज़रूरी है। पूरी बात समझ लीजिए कि क्या हुआ था। जर्मनी के एकीकरण के लिए फ्रांस के साथ प्रशिया का युद्ध अपरिहार्य था। बिस्मार्क युद्ध के अवसर की ताक में थे। इसी बीच स्पेन के सिंहासन के उत्तराधिकारी के प्रश्न पर एक गोलमाल की शुरुआत हो गई और इसके फलस्वरूप फ्रैंको प्रशिया युद्ध शुरू हो गया। अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जन विद्रोह के फलस्वरूप स्पेन की रानी इसाबेला गद्दी से हट गई। स्पेन वासियों ने प्रशिया के होहेनज़ोलार्न वंश के प्रिंस लीपोल्ड को स्पेन की गद्दी पर बैठाने का अनुरोध किया। इससे फ्रांस में व्यापक प्रतिक्रिया शुरू हो गई। फ्रांस में इस विक्षोभ के कारण प्रिंस लिपोल्ड ने स्पेन वासियों की मांग को ठुकरा दिया। फ्रांस इससे भी खुश नहीं हुआ। फ्रांसीसी सम्राट नेपोलियन तृतीय प्रशिया के राजा विलियम प्रथम से यह वादा चाहता था कि होहेनज़ोलार्न वंश कभी स्पेन के सिंहासन पर नहीं बैठेगा। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए फ्रांसीसी दूत वेनेदित, जिनका पूरा नाम था काउंट वेनेदित, एम्स नामक स्थान पर विश्रामरत प्रशिया के राजा विलियम प्रथम से मिला। प्रशिया के राजा ने इस प्रकार के वादे, वादा करने पर अपनी असमर्थता व्यक्त किया और टेलीग्राम के द्वारा बिस्मार्क जो प्रधानमंत्री थे उनको सूचित कर दिया। ठीक है, तो जर्मनी के प्रधानमंत्री बिस्मार्क को सूचित कर दिया। कब? 13 जुलाई अठारह सौ सत्तर में। इतिहास में यह घटना एम्स टेलीग्राम के नाम से प्रसिद्ध हुआ। कूटनीति कुशल बिस्मार्क ने असली टेलीग्राम के कुछ शब्दों को बदल बाद में को बाद देकर, मतलब छोड़कर तथा उसे सजाकर दूसरे दिन समाचार पत्र में प्रकाशित किया, जिससे लगा कि प्रसिया के राजा ने दूत का अपमान किया। इससे फ्रांसीसी जनता काफ़ी विक्षुब्ध हो उठी और अपने राष्ट्रीय अपमान का बदला लेने के लिए प्रसिया पर आक्रमण करने की मांग करने लगी। तो यह पूरा बैकग्राउंड था वुड्स डिस्पैच, पूरा एम्स डिस्पैच का, एम्स टेलीग्राम का, जिसको आपको समझ लेना बहुत ज़रूरी था, इसलिए मैंने काफ़ी सारे चीज़ सब बता दिए हैं। आप याद करके रखिए या फिर नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं 3.2 को देखिए, पेरिस क्यूम्यून, कम्यून का उद्देश्य क्या था। पहले समझ लीजिए कि पेरिस कम्यून था क्या। जब नेपोलियन तृतीय जर्मनी से 1871 ईस्वी में पराजित हुआ तो पेरिस के मजदूरों ने पेरिस कम्यून की स्थापना की। इसके रक्षा के लिए उन्होंने जी जान से कोशिश की। कम्यून ने दो महीने तक पेरिस पर शासन किया। इनका क्या उद्देश्य था, इसको समझ लीजिए, जो इस क्वेश्चन में आपको लिखना है। नीतियों की स्थापना करना जो सामाजिक लोकतंत्र की एक प्रगतिशील व्यवस्था हो, धार्मिक विरोधी व्यवस्था, चर्च और राज्य को अलग करके काम पर ध्यान देना, आत्मनीति सेल्फ पॉलिसिंग पर ध्यान केंद्रित करना, घेराबंदी के दौरान किराए की छूट की व्यवस्था करना, ये चौथा नंबर पॉइंट है। पांचवा नंबर पॉइंट, बाल श्रम का उन्मूलन करना। छठा नंबर पॉइंट, कर्मचारियों का उसके मालिक द्वारा परित्यक्त उद्यम को लेने का अधिकार देना, मतलब जो इंटरप्राइजेज हैं उनको कर्मचारी भी ले सकते हैं। तो ये सारे प्रावधान इन्होंने लेकर आया, किंतु इसमें कुछ और भी फैक्ट है जिसको आपको समझ लेना बहुत ज़रूरी है। कम्यून जो पूरे पेरिस पर शासन करने लगा था दो महीने तक, तो हुआ क्या, पूरे यूरोप में पेरिस कम्यून से संबंध घटनाओं को बहुत उत्तेजना के साथ देखा जाने लगा। फ्रांस की श्रमजीवियों का यह एक महान प्रयास था। अंतर्राष्ट्रीय वर्ग संघर्ष के कारण मार्क्स ने भी इसकी प्रशंसा की, लेकिन फ्रांसीसी बुर्जुआ वर्ग ने भयभीत होकर मजदूरों की इस सरकार को कुचल दिया। तो इसका मतलब यह हुआ कि इनका जो उद्देश्य था वह फुलफिल केवल दो महीने तक होते होते रह गया। दो महीने तक शासन रहा, दो महीने पूरा पूरी चलता रहा। ठीक है, उसके बाद में बुर्जुआ वर्ग जो था, फ्रांसीसी बुर्जुआ वर्ग भयभीत होकर मजदूरों की इस शासन को समाप्त कर दिया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। उसके पहले पहले की भांति ही फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, जिसमें दिया गया है सात से आठ वाक्य में उत्तर देना है। जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की क्या भूमिका थी बताना है। देखिए, इस बार का MODEL ACTIVITY TASK जो है पार्ट सिक्स या SEPTEMBER 2021 या फिर थर्ड सीरीज़ भी कहा जाता है। खासियत क्या है कि इस बार आपको मार्क्स दिया जाएगा MODEL ACTIVITY TASK में। मार्क्स बोर्ड ने पहले ही क्वेश्चन पेपर में अलॉट कर दिया गया है, कर दिया है और उसी हिसाब से आपको प्रत्येक क्वेश्चन में मार्क्स दिया जाएगा। इसके पहले होता था आपको ग्रेड मिलता था अगस्त महीने में, और जुलाई में जो था उसमें कोई ग्रेड भी ना था और ना ही मार्क्स था, और उसके पहले कुछ भी नहीं थे जिस तरह से जुलाई में था। ठीक है, तो अब जो MODEL ACTIVITY TASK है सिक्स, उसमें आपको मार्क्स मिलेगा, इसलिए टू द पॉइंट लिखा कीजिए ताकि आपका मार्क्स सही आए। देखिए, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका। सन अठारह सौ बासठ ईस्वी के सितंबर महीने में ऑटोबान बिस्मार्क प्रशिया का प्रधानमंत्री बना। वे एक धुरंधर राजनीतिज्ञ थे। इससे जर्मनी के एकीकरण आंदोलन में एक नए अध्याय की शुरुआत हुई। बिस्मार्क राजतंत्र में विश्वास करते थे। उनका मानना था कि प्रशिया राजतंत्र के अधीन ही जर्मन एकीकरण होगा। प्रजातंत्र या किसी भी प्रकार के किसी प्रजातांत्रिक पद्धति में उनका विश्वास नहीं था। उनका कहना था, भाषण और वोट द्वारा नहीं, आदर्शवाद से नहीं, वरन प्रशा के नेतृत्व में रक्त और लोह, ब्लड एंड आयरन की नीति से ही जर्मनी की समस्या का समाधान होगा। उन्होंने यह भी समझ लिया था कि केवल सामरिक शक्ति द्वारा ही जर्मनी एकीकरण संभव है, अन्य किसी विधि द्वारा नहीं। अतः प्रधानमंत्री बनने के पश्चात वे प्रशिया की सामरिक शक्ति बढ़ाने में सक्रिय हो गए। बिस्मार्क ने पार्लियामेंट की उपेक्षा करके और विभिन्न प्रकार के राजस्व आदाय करके सैन्य शक्ति की वृद्धि की। वास्तव में सामरिक शक्ति की सहायता से ही बिस्मार्क ने जर्मनी को एकीकृत किया। अठारह सौ चौंसठ ईस्वी से अठारह सौ सत्तर ईस्वी के छः वर्षों में उसने तीन युद्ध, डेनमार्क के साथ युद्ध, ऑस्ट्रो प्रशिया युद्ध और फ्रैंको प्रशिया युद्ध के बल पर जर्मनी का एकीकरण करने में सक्षम हुआ। Thank you very much for watching SK Study Point.